हरियाणा में विधानसभा चुनाव का बिगुल बजने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने सड़सठ प्रत्याशियों की पहली सूची जारी कर दी है। पांच अक्टूबर को हरियाणा में नब्बे विधानसभा सीटों के लिए मतदान होने वाला है और आठ आठ अक्टूबर को चुनाव का नतीजा सामने आएगा और हरियाणा में नई सरकार किसकी बनेगी आठ अक्टूबर को इससे पर्दा उठ पाएगा। लेकिन फिलहाल बीजेपी ने जिस तरीके से अपनी पहली सूची जारी की है, उस पहली सूची से नौ वर्तमान विधायकों के नाम गायब हैं। और दिग्गज नेताओं की बात करें तो रणजीत सिंह चौटाला, जो कि सरकार में कैबिनेट मंत्री थे, उनका टिकट काट दिया गया है। आपको बता दें कि वर्ष 2019 में हरियाणा में हुए विधानसभा चुनाव के दौरान रणजीत सिंह चौटाला ने रानिया विधानसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ा और उन्होंने जीत दर्ज करने में कामयाबी हासिल की। लेकिन जिस तरीके से करीब साढ़े चार साल तक वह विधायक के रूप में ही हरियाणा विधानसभा में मौजूद रहे, लेकिन मार्च के महीने में सात मार्च को जिस तरीके से नायब सिंह सैनी की ताजपोशी हरियाणा में मुख्यमंत्री के तौर पर होती है, उसके बाद यहाँ रणजीत सिंह चौटाला को कैबिनेट मंत्रालय में यहाँ पर जिम्मा दे दिया जाता है और उन्हें यहाँ नायब सिंह सैनी की कैबिनेट में शामिल कर लिया जाता है। लिहाजा कुछ चंद दिनों के बाद तीन ऐसे विधायक हरियाणा में जो कि सरकार का साथ छोड़ करके और विपक्षी दल कांग्रेस को अपना समर्थन दे देते हैं। ऐसे में नायब सिंह सैनी जो है अल्पमत में दिखाई देते हैं और हरियाणा में लोकसभा की जो दस सीटें थी उन पर उम्मीदवार उतारने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने रणजीत सिंह चौटाला को हिसार लोकसभा सीट से चुनावी मैदान में उतारा। चंद दिनों पहले उन्हें भाजपा में शामिल कर लिया। लेकिन फिलहाल बता दें आपको कि रानिया विधानसभा सीट से चुनावी मैदान में उतरने की तैयारियां कर रहे रणजीत सिंह चौटाला कांग्रेस पार्टी का दामन थाम सकते हैं। उन्होंने कहा कि हम निश्चित तौर पर चुनाव अवश्य लड़ेंगे और भाजपा यदि टिकट काटती है तो फिर कांग्रेस पार्टी या अन्य किसी राजनीतिक दल के साथ मिलकर लड़ेंगे। ऐसे में हरियाणा में विधानसभा चुनाव से पहले सरगर्मियां तेज हो रही है। एक तरफ दिग्गज पहलवान रहे बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट ने राहुल गांधी से दिल्ली में मुलाकात की और उसके बाद सियासी सरगर्मियां ये तेज हुई कि क्या विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया चुनावी मैदान में एंट्री करने वाले हैं, लेकिन अभी तक आधिकारिक रूप से कोई खबर सामने नहीं आई है। ऐसे में बीजेपी ने चार दिग्गज चेहरों की बात करें हम यहाँ पर तो नायब सिंह सैनी जो कि मुख्यमंत्री हैं, उनको लाडवा विधानसभा सीट से चुनाव लड़वाने का फैसला किया है। अंबाला कैंट से anil vij चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। पंचकुला से ज्ञानचंद गुप्ता और जगाधरी सीट से कंवरपाल गुर्जर। जी हाँ, ये चारों बड़े दिग्गज चेहरे हैं जो कि मनोहर लाल खट्टर की कैबिनेट में भी शामिल थे और नायब सिंह सैनी की कैबिनेट में भी शामिल रहे हैं। लेकिन हरियाणा में विधानसभा चुनाव की यहां पर जिस तरीके से सूची जारी हो रही है, भारतीय जनता पार्टी की गुरुग्राम इकाई में यहां पर बड़ा झटका लगा है। नवीन गोयल जो कि गुरुग्राम से भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं और वह प्रदेश प्रकोष्ठ के यहां पर पदाधिकारी हैं, उन्होंने अपने 50 से अधिक समर्थकों के साथ बीजेपी से किनारा कर लिया है। ऐसे में क्या और भी दिग्गज चेहरे पार्टी छोड़ते हुए नजर आएंगे? बाढड़ा से विधायक रहे सुखबीर सिंह मांडी ने भी पार्टी को छोड़ने का ऐलान कर दिया है और ऐसे में आने वाले वक्त में यहां पर जिस तरीके का माहौल दिखाई दे रहा है, वहां पर विधायक लक्ष्मण नापा ने भी इस्तीफा दे दिया है। तो बीजेपी में इस्तीफों की यहां पर भरमार दिखाई दे रही है। सूत्रों के हवाले से मिली खबरों के मुताबिक आपको बता दें कि 50 से अधिक पार्टी के नेताओं ने पार्टी हाईकमान को अपना इस्तीफा सौंप दिया है और अपनी तमाम यहां पर जिम्मेदारियों से कार्य भार से वो मुक्त हो चुके हैं। आगामी विधानसभा चुनाव की रूपरेखा को तैयार करने के लिए भारतीय जनता पार्टी तमाम प्रयास करती हुई नजर आ रही है। भाजपा जिस तरीके की रणनीतियां तैयार कर रही है, उन रणनीतियों को देखते हुए जिस तरीके का माहौल बन रहा है वो वाकई दिलचस्प है, क्योंकि बीजेपी तीसरी बार सरकार बनाने के लिए यहां पर आतुर दिखाई दे रही है, तो वहीं 10 सालों से सत्ता से रुखसत रही यहां पर कांग्रेस पार्टी को प्रदेश की राजनीति में एक बार फिर से बहुमत मिलने की उम्मीद दिखाई दे रही है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा, कुमारी सैलजा और रणदीप सिंह सुरजेवाला जैसे कांग्रेस पार्टी के दिग्गज जो नेता हैं वो लगातार दूसरी पार्टियों से आने वाले नेताओं की एंट्री भी कांग्रेस पार्टी में करवा रहे हैं, संगठन को मजबूत करने का प्रयास भी कर रहे हैं और विधानसभा चुनाव में प्रत्याशियों का ऐलान करने के लिए भी कांग्रेस हाईकमान को बड़ी माथापच्ची करनी पड़ रही है। आपको बता दें कि हरियाणा में 90 विधानसभा सीटें हैं और कांग्रेस पार्टी की तरफ से जब प्रत्याशियों के नामों का ऐलान करने के लिए आवेदन मांगे गए तो करीब 2700 आवेदन जमा किए गए, यानी कि हर सीट पर करीब 30 प्रत्याशी चुनावी मैदान में ताल ठोकते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन जिस तरीके का माहौल देखने को मिल रहा है वो माहौल वाकई यहां पर दिलचस्प है। आने वाले वक्त की राजनीति को साधने के लिए बीजेपी और कांग्रेस दोनों अपनी कमर कस चुकी हैं और हरियाणा में बड़े सियासी परिवर्तन की बात कही जा रही है। ऐसे में यहां पर कहीं ना कहीं क्षेत्रीय दलों की भूमिका भी अहम रहने वाली है। आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी ने यहां पर बीएसपी के साथ गठबंधन कर लिया है। बहुजन समाज पार्टी जिस तरीके से यहां पर लगातार अपनी रणनीतियों में चल रही है, इनेलो ने उनके साथ गठबंधन करके जिस तरीके का माहौल तैयार करने की कोशिश की है, क्योंकि 17 हरियाणा में ऐसी सीटें हैं जो अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं और ऐसे में अभय सिंह चौटाला मायावती की पार्टी के साथ दलित वोट बैंक का यहां पर लाभ उठाना चाहते हैं, तो दूसरी तरफ उनके भतीजे और 2019 के हरियाणा विधानसभा में यहां जननायक जनता पार्टी के नेता dushyant chautala, जिन्होंने किंग मेकर की भूमिका निभाई, उन्होंने आजाद समाज पार्टी के साथ गठबंधन करने का ऐलान कर दिया है। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के लिए इस वक्त चुनौतियां कम होने का नाम लेती नहीं नजर आ रही हैं, क्योंकि दुष्यंत सिंह चौटाला जिस तरीके से गठबंधन करके और नायब सिंह सैनी को कटी पतंग बता रहे हैं, तो दूसरी तरफ यहां पर लूट और झूठ की सरकार बताई जा रही है इनेलो की तरफ से। पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला ने यहां पर हमलावर होते हुए भारतीय जनता पार्टी पर करारा निशाना साधा। ओम प्रकाश चौटाला ने कहा कि पिछले 10 सालों में बीजेपी ने जो शासन चलाया है उसमें हरियाणा के हितों की यहां पर कहीं ना कहीं उनको आहत पहुंचाया गया है। हरियाणा कृषि प्रधान देश है, किसानों के लिए यहां पर कुछ नहीं मिला है। हरियाणा प्रदेश में जिस तरीके से जो राजनीतिक समीकरण तैयार हो रहे हैं उनके मुताबिक आपको बता दें कि दुष्यंत सिंह चौटाला ये दावा करते नजर आ रहे हैं कि किसी भी राजनीतिक दल को पूर्ण बहुमत नहीं मिल रहा है, हरियाणा में बड़ा सियासी परिवर्तन होगा और त्रिशंकु विधानसभा देखने को मिलेगी और उस त्रिशंकु विधानसभा में जननायक जनता पार्टी की चाबी से ही विधानसभा का ताला खुलने वाला है। लेकिन बीजेपी की पहली सूची जारी होते ही जिस तरीके से इस्तीफों की झड़ी लगी है उससे विपक्षी दल कांग्रेस की बाछें खिली हुई नजर आ रही है। तमाम राजनेता जिस तरीके से बयान देते हुए नजर आ रहे हैं उसे साफ तौर पर प्रतीत होता है कि आगामी वक्त में कांग्रेस पार्टी कड़ी चुनौती, करारी टक्कर देने की सूरत में यहां पर दिखाई दे रही है भारतीय जनता पार्टी को। आपको बता दें कि 3 सदस्यों की एक कमेटी का गठन कांग्रेस पार्टी ने किया है, जो आगामी वक्त में कौन प्रत्याशी चुनावी मैदान में उतरेगा उस पर चिंतन मंथन करके हाईकमान को अपनी जो रिपोर्ट सौंपेंगी और जल्द ही हरियाणा में कांग्रेस पार्टी जो है वो आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए प्रत्याशियों की पहली सूची जारी करने वाली है। आम आदमी पार्टी समेत इंडिया गठबंधन के तमाम यहां पर दलों के साथ जो है सीट शेयरिंग को लेकर भी असमंजस की स्थिति बनी हुई है, लेकिन जल्द ही यहां पर यदि कांग्रेस पार्टी अपनी पहली सूची का ऐलान करते हुए नजर आती है तो सियासी सरगर्मियां हरियाणा में और भी दिलचस्प देखने को मिलेंगी। फिलहाल इस खास कार्यक्रम में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।